जी अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, आप जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो basically momentum and Newton second law of motion से रिलेटेड है। अच्छा, momentum and Newton second law क्या है देखें। momentum हमारे पास, सबसे पहले momentum को देखेंगे, the product of mass and velocity है, ठीक है। अच्छा, ये भी अक्सर पूछा जाता है ये कौन सा प्रोडक्ट है, सिंपल प्रोडक्ट है, ये एक एमसीक्यू अक्सर आता होता है, सिंपल प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट है, ये क्रॉस प्रोडक्ट है, ठीक है, या फिर ऑल ऑफ these, यानी सारे हो सकते हैं। तो या अक्सर स्टूडेंट इसमें गलती करते हैं, वो कहते हैं ये, ये क्रॉस प्रोडक्ट है, यानी वेक्टर प्रोडक्ट है। क्रॉस प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट एक ही चीज़ है। वो इसलिए कहते हैं कि क्योंकि momentum वेक्टर है तो वो कहते हैं वेक्टर प्रोडक्ट है। पहली बात यह कि वेक्टर प्रोडक्ट हमेशा दो वेक्टर्स के बीच में होता है, या डॉट प्रोडक्ट भी हमेशा दो वेक्टर्स के बीच में होता है। ना ही ये डॉट प्रोडक्ट है, ना ही ये क्रॉस प्रोडक्ट है, ये बेसिकली सिंपल प्रोडक्ट है, कोई डॉट क्रॉस नहीं आएगा। कैसे सिंपल प्रोडक्ट है? क्योंकि इसमें एक स्केलर और एक वेक्टर है, और स्केलर और वेक्टर जब आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तब आंसर हमेशा वेक्टर ही आता है, ये याद रखें। और जब दो वेक्टर्स आपस में मल्टीप्लाई होते हैं तो आंसर स्केलर भी आ सकता है। अगर स्केलर आ जाए तो स्केलर प्रोडक्ट या डॉट प्रोडक्ट कहते हैं, और अगर आंसर वेक्टर आ जाए तो वेक्टर प्रोडक्ट या क्रॉस प्रोडक्ट कहते हैं उसे, ठीक है। तो देखिए ये सिंपल प्रोडक्ट है। दूसरा ये है कि इसको क्वांटिटी ऑफ मोशन भी कहते हैं हम, क्वांटिटी ऑफ मोशन भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें वेलोसिटी है तो वेलोसिटी का ताल्लुक मोशन के साथ है। नेक्स्ट ये है कि अगर तो बॉडी रेस्ट पे है तो याद रखें momentum must be zero, momentum जो है वो लाजमी ज़ीरो होगा अगर रेस्ट पे है। लेकिन जो एनर्जी है वो लाजमी ज़ीरो नहीं होती, वो एनर्जी के हवाले से हम कहेंगे मे और may not be zero, may or may not be zero, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी तो ज़ीरो होगी क्योंकि उसका ताल्लुक मोशन के साथ है, पोटेंशियल का ताल्लुक तो मोशन के साथ है, उसका पोजीशन के साथ है। जो बॉडी रेस्ट पे होती है उसके पोटेंशियल एनर्जी हो सकती है, ये चीज़ आ जाएगी, ठीक है। तो ये रेस्ट पे हो तो momentum हमेशा ज़ीरो, इसलिए quantity of a motion momentum को ही कहते हैं, वो एनर्जी को नहीं कह रहे होते हैं, क्योंकि एनर्जी मोशन के बगैर भी हो सकती है बॉडी के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आप देखेंगे इसमें momentum जो है उसकी जो यूनिट है वो किलोग्राम मीटर पर सेकंड भी हो सकती है साथ में, और न्यूटन सेकंड भी इसकी यूनिट है, ये दोनों यूनिट इसकी चलती हैं, ठीक है, दोनों यूनिट। हाँ ये हो सकता है, वो ये कह जी कि दी बेस एसआई यूनिट क्या है इसकी, ये एसआई बेस यूनिट्स क्या है इसकी, ठीक है, वो ये है, ये एमसीक्यू हो सकता है इसका। और ऑब्वियसली फिर आपको वो बतानी है जो बेस है, बेस में वही मैस, लेंथ और टाइम, ये चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो ये इसकी बेस एसआई यूनिट है, एसआई बेस यूनिट्स कह लें। ये भी एसआई यूनिट है लेकिन ये डिराइव्ड एसआई यूनिट है, ठीक है, ये माइंड में रखें। तो ये एमसीक्यू इसमें से यूं बन सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसमें कि सेकंड लॉ से इसका क्या ताल्लुक है, momentum का कहां पे ये लिंक करता है इसके साथ। अब देखिए Newton second law ये कहता है जी F is equal to M A. अगर हम लोग एक्सेलरेशन की जगह पे delta V over delta T लिख लें तो ये आ जाएगा, इसको यूं लिख लें, ये एम वी क्या है इसमें momentum है, तो ये delta P over delta T आ जाएगा। So force is also link with momentum, लेकिन वो चेंज इन momentum के साथ लिंक है, ये माइंड में रखेंगे आप। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका। अब आप देखें इसमें force is equal to rate of change of momentum, ये चीज़ आ जाएगी, फोर्स का ये लिंक momentum के साथ, इसको Newton second law कह देंगे आप, ठीक है जी। अब इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट, बल्कि पंजाब टेक्स्ट बोर्ड में ये लाइन भी है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है कि इनमें से जो जनरल फॉर्म है, जो ज़्यादा जनरल है, जो ज़्यादा इस्तेमाल हो सकती है और हर केस में इस्तेमाल हो सकती है, वो कौन सी है। एक F is equal to M A है आपके पास और दूसरा force equal to rate of change momentum. तो ये ज़्यादा जनरल फॉर्म है, ठीक है, इसको ज़्यादा यूज़ किया जाता है प्रैक्टिकली, ये ज़्यादा यूज़फुल है। उसकी वजह ये है कि इसमें जो momentum की चेन है वो ड्यू टू मैस भी हो सकती है, ड्यू टू वेलोसिटी भी हो सकती है, तो ये दोनों को कवर। जैसे रॉकेट के केस में आप देखें momentum चेंज हो रहा होता है due to mass, mass rocket का इस्तेमाल हो रहा होता है, तो फिर ये वाला फॉर्मूला आप कैसे लगाएंगे, क्योंकि इसमें तो मैस जो आ रहा है वो तो कांस्टेंट नहीं है। तो ये फॉर्मूला एक्चुअली तब लगेगा जब मैस कांस्टेंट है और एक्सेलरेशन पैदा हो रही है due to change in velocity, जबकि ये फॉर्मूला हर केस में लगेगा चाहे वो मैस के चेंज की वजह से या वेलोसिटी की चेंज की वजह से एक्सेलरेशन पैदा हो रही है, तो ये दोनों, दोनों केस में अप्लाई हो जाता है। तो ये ज़्यादा यूज़फुल है, ये एमसीक्यू भी बन सकता है इसके अंदर। नेक्स्ट अगर आप देखें, क्या momentum टाइम ग्राफ से हम फोर्स निकाल सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल ये momentum टाइम ग्राफ है, इसमें से फोर्स कैसे निकालेंगे आप? स्लोप निकाल लें। स्लोप क्या होगी आपके पास? फोर्स देगी आपको delta Y over delta T, sorry delta X, delta Y की जगह डेल्टा पी और यहाँ डेल्टा टी आ जाएगा। तो ये आपके पास क्या देगी? स्लोप आपको क्या देगी? फोर्स देगी। किस ग्राफ की? momentum टाइम ग्राफ की स्लोप फोर्स देगी। हाँ, ये भी हो सकता है कि आपको momentum और टाइम ना गिवन हो लेकिन ये एंगल गिवन हो, तो आप फोर्स कैसे निकालेंगे? आप टैन थीटा से भी निकाल सकते हैं। क्लियर हो गया जी ये? तो आप फोर्स कैसे निकालेंगे momentum टाइम ग्राफ से? स्लोप निकालेंगे। क्या हम लोग फोर्स टाइम ग्राफ से भी momentum निकाल सकते हैं, वापस जा सकते हैं? तो बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए ये फोर्स एंड टाइम ग्राफ है, अगर आप इसकी स्लोप निकालेंगे तो एफ ओवर टी हो जाएगा। स्लोप असल में दोनों एक्सिस को डिवाइड करता है और एरिया दोनों एक्सिस को मल्टीप्लाई करता है। तो आप इसकी स्लोप निकालेंगे तो एफ ओवर टी आएगा, वो तो कोई क्वांटिटी ना हुई ना। फिर आप इसका एरिया निकालेंगे तो वो आ जाएगा one by two base into height, ये टाइम एंड फोर्स मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये एफ इंटू टी आ जाएगा। तो ये एरिया आपको क्या देगा? momentum देगा या चेंज इन momentum? तो ये चेंज देगा, क्योंकि फॉर्मूले में आप देखें एफ इज इक्वल टू क्या था? Rate of change of momentum. Time को उधर ले जाएं, एफ इंटू टी कर लें तो ये चेंज इन momentum बनता है। तो ये आपको देगा momentum की चेंज, ठीक है। सो फोर्स टाइम ग्राफ से momentum में जा सकते हैं, लेकिन आपको वहां से चेंज इन momentum मिलेगा, और इसको इंपल्स भी कहते हैं हम लोग, याद रखें ये इंपल्स भी कहलाता है चेंज इन momentum, ठीक है। तो ये तो दे इसके बेसिक पॉइंट्स कि हम लोग कैसे जो है वो इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। बाकी ये कि ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे केसेस में ये अप्लाई भी होता है। जैसे ये अप्लाई हो सकता है कि कोई मॉलिक्यूल है या वाटर फ्लो कर रहा है और वो किसी सरफेस के साथ जाके हिट करता है, तो वहाँ पे भी अप्लाई हो सकता है। इसको मैं एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन भी कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल कि ये एक बॉल है और एक मॉलिक्यूल जो है वो मूव करता है, मैस उसका आपको गिवन है 0.1 ग्राम, वॉल के साथ हिट करता है और रीबाउंड करता है, और वेलोसिटी गिवन है उसकी 100 मीटर पर सेकंड, और टाइम ऑफ इंपैक्ट गिवन है आपको 0.1 सेकंड, ठीक है। तो बताएं कि फोर्स एक्सर्टेड क्या होगी बाय द मॉलिक्यूल या बाय द पार्टिकल कह लें, ठीक है। सो आप तो पहले चेंज इन momentum निकालेंगे, तो आप देखें इन दोनों में एंगल कितना बनता है, 180 बनता है जाते हुए और वापस आते हुए। तो चेंज इन momentum क्या आ जाएगा? वही मैंने कहा था चेंज कैसे निकालनी है, A square plus B square minus two A B, एक पी स्केयर आ गया, फिर पी स्केयर आ गया, माइनस टू ए बी, वो फिर मल्टीप्लाई होंगे तो P square, angle 180 cos 180, इसको इधर ले आए, minus one minus minus plus, तो ये मेरे पास आ जाएगा, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, two P square plus two P square, ये आ जाएगा फोर पी स्केयर, फोर का अंडर रूट टू, तो ये two P two M V आ जाएगा, ये चेंज इन momentum आ जाएगा। और अगर आपने फोर्स निकालनी है तो आप क्या करेंगे इसमें, F is equal to two M V divided by T कर लें। मैस आपके पास कितना गिवन है, पॉइंट वन ग्राम, ग्राम को थाउजेंड से डिवाइड करें, माइनस थ्री किलो में आ जाएगा, वेलोसिटी हंड्रेड, और टाइम कितना है हमारे पास, ये पॉइंट वन, इसको वन, इसको पॉइंट वन लिख लें, ये कैंसिल हो जाएगा, तो फोर्स आपके पास आ जाएगी two hundred into ten is to power minus three newton, ये चीज़ आ जाएगी, या पॉइंट टू न्यूटन लिखना चाहें तो वो लिख सकते हैं। तो ये फोर्स निकालने का एक तरीका होगा इसमें, ठीक है। अब यही चीज़ हम अप्लाई करते हैं, देखें यही फार्मूला बुलेट एंड राइफल पे भी अप्लाई हो सकता है उस केस में भी, ठीक है, क्योंकि आपको कहते हैं जी कि force exerted by the bullet on the rifle, या बुलेट पे फोर्स लग रही है, राइफल पे फोर्स लग रही है, तो वो F equal to M V by T करेंगे इसमें भी, ठीक है। हाँ, अगर दस बुलेट्स निकल रही हैं तो फिर आपने नंबर ऑफ बुलेट्स से मल्टीप्लाई कर लेना है, एक बुलेट है तो फिर ज़रूरत नहीं है, यानी कि बुलेट एंड राइफल के केस में ये फॉर्मूला लगेगा। फर्ज करते हैं वो कहता है जी कि हंड्रेड बुलेट्स फायर हुई हैं within one second, mass given है, बुलेट का वेलोसिटी गिवन है, फोर्स राइफल पे कितनी लगेगी, तो आप एम वी बाई टी तो करेंगे, साथ में एन से मल्टीप्लाई करेंगे, ये नंबर ऑफ बुलेट्स भी आ जाएंगी। तो एक बुलेट तो नहीं निकली ना, अगर टेन बुलेट्स फायर हुई हैं तो वो टेन से मल्टीप्लाई कर दें, तो सारी बुलेट्स एक सेकंड में जो फोर्स लगाएंगी राइफल पे वो आ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट केस इसका ये है, force due to flow of water, force due to flow of water. अब ये टॉपिक वैसे तो फेडरल बोर्ड में नहीं लिखा हुआ, लेकिन फॉर्मूला तो वही चल रहा है, Newton second law and momentum, topic तो वही चल रहा है। बेशक ये स्टेटमेंट फेडरल बोर्ड में नहीं है, केपीके में नहीं है, लेकिन ये याद रखिए कि क्योंकि अब जो सिलेबस है वो कॉमन सिलेबस लेके चल रहे हैं, तो हमने फिर वो चारों किताबों के अंदर जो है ना वो, अ, देखना है कि क्योंकि ये टॉपिक चारों किताबों में तो है, तो हमने पंजाब टेक्स्ट को भी साथ लेके चलना है, केपीके को साथ लेके चलना है, तो पंजाब में ये है और फॉर्मूला असल में एक्चुअली कॉन्सेप्ट वही है। लेकिन एक पॉइंट है इसमें कि जैसे कि ये वॉल है, वाटर जो है वो स्ट्राइक करता है इसके साथ, वाटर का इनिशियल momentum लेट से हो गया एम वी। स्ट्राइक करने के बाद वाटर जो है उस, उस तरह से वापस नहीं आएगा जैसे पार्टिकल और मॉलिक्यूल का केस था, तो फाइनल momentum क्या हो जाएगा, जीरो। अब अगर आपने momentum कैलकुलेट करना है और वो मैग्नीट्यूड चले मैं लिख लेता हूँ, तो फिर मैग्नीट्यूड लिखते हैं फाइनल माइनस इनिशियल, वो माइनस नहीं आएगा फिर। तो force due to flow of water क्या होगा, एम वी बाई टी होगा। याद रखें पार्टिकल और मॉलिक्यूल के केस में यहाँ पे टू आया था, अब टू नहीं आएगा, बस ये एक डिफरेंस है। तो फोर्स अगर ड्यू टू पार्टिकल है, ड्यू टू मॉलिक्यूल है, वॉल के साथ स्ट्राइक कर रही है तो टू एम वी बाई टी आ रहा था, अब सिर्फ एम वी बाई टी, क्योंकि फाइनल momentum यहाँ पे क्या है वो जीरो है। तो आप ये अप्लाई करेंगे, इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है, पार्टिकल और मॉलिक्यूल में क्या होगा और वाटर जब स्ट्राइक करेगा वॉल से तो फिर क्या होगा। तो ये मैंने इसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपको बता दिए जो Entry Test में आपको काम आएंगे, वो एक्चुअली जो है वो इस तरह से आपने डील करना है, इन फार्मूले से आपने डील करना है। ठीक है जी, देखते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। शुक्रिया जी।